जैसे जैसे बिहार में भूमि सर्वेक्षण का काम आगे बढ़ रहा है रोज रोज नए नए कायदे और नियम सामने आ रहे हैं। अभी पिछले ही दिनों ये नियम सामने आया था कि अगर किसी के जमीन का बंटवारा कोर्ट से नहीं हुआ है तो वो मान्य नहीं होगा और उसके बाद कई लोगों की नींद उड़ गई थी, क्योंकि ग्रामीण इलाकों में बहुत सारे गांव ऐसे हैं जहां कई पुश्तों से बंटवारा कागज पर या कोर्ट के माध्यम से नहीं हुआ है, बल्कि मौखिक बंटवारा हुआ है। और वैसे भी पहले के लोगों को इन सब चीजों में बहुत दिक्कत नहीं होती थी, आपस में सामंजस्य खूब हुआ करता था और इस कारण से लोग बंटवारे के लिए कोर्ट नहीं जाते थे, बल्कि खुद ही बैठ करके आपस में समझौता कर लेते थे और मौखिक बंटवारा के हिसाब से अपनी संपत्ति पर काबिज हो जाते थे। लेकिन अब सर्वे में उस मौखिक बंटवारा को नहीं माना जाएगा। तो बहुत सारे लोगों के मन में ये प्रश्न है कि आखिर ऐसे जमीनों का क्या होगा जहां कई पुश्तों से मौखिक बंटवारा के आधार पर लोग काबिज हैं। तो आज के वीडियो में हम इसी मुद्दे पर बात करेंगे और आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले आप हमारा परिचय जान लीजिए। नमस्कार, मेरा नाम वेद प्रकाश है। आप Janta Junction देखना शुरू कर चुके हैं और कैमरे के पीछे हैं विशाल। बिहार में चल रहे भूमि सर्वेक्षण के दौरान जमीन की अदला बदली, जिसको ग्रामीण भाषा में बदलेन कहते हैं, के लिए मौखिक समझौता मान्य नहीं होगा। समझौते का रजिस्टर्ड दस्तावेज जरूरी है। अगर आपके पास जमीन की अदला बदली का रजिस्टर्ड कागज होगा तभी खतियान आपके नाम पर बनेगा। समझौता रजिस्टर्ड नहीं होने की स्थिति में ओरिजिनल मालिक के नाम पर खतियान बनेगा। और इसी तरह पारिवारिक बंटवारे के लिए भी रजिस्टर्ड दस्तावेज जरूरी है। अगर बंटवारा मौखिक रूप से हुआ है तो संयुक्त खतियान बनेगा। सर्वे अधिकारियों के मुताबिक स्व घोषणा के समय अपनी जमीन का रकबा, चौहद्दी और खेसरा की जानकारी, जामबंदी यानी भूमि राजस्व रसीद की फोटोकॉपी, खतियान की कॉपी आदि दस्तावेज देने होंगे। सर्वेक्षण कार्यालय के पास एरियल सर्वे नक्शा में बगीचों के पास कई जमीनों को एक ही दिखाया गया है और सर्वेक्षण के दौरान अमीन मौके पर जमीनों की मापी करेंगे और मापी करके नक्शे में उन्हें अलग-अलग करेंगे। इस दौरान जमीन मालिकों का जमीन पर रहना जरूरी होगा। जमीन की मापी की जिम्मेदारी किसानों को सौंपी गई है। स्व घोषणा के बाद अमीन जमीन की मापी करेंगे। भूस्वामी को अतिक्रमण की जानकारी देनी होगी और जमीन पर सही दखल कब्जा मिलने से ही सही खतियान बनाने में मदद मिलेगी। अब ये आसान भाषा में समझ लीजिए कि अगर बंटवारा रजिस्टर्ड नहीं हुआ तो क्या होगा। अगर जमीन का बंटवारा रजिस्टर्ड नहीं है तो उस स्थिति में जमीन का खतियान संयुक्त रूप से बनेगा। इसका मतलब है कि जमीन के सभी मालिकों के नाम पर संयुक्त खतियान तैयार किया जाएगा।
रजिस्टर्ड दस्तावेज नहीं होने की स्थिति में किसी एक व्यक्ति के नाम पर अलग से खतियान नहीं बनाया जाएगा। और अगर आप चाहते हैं कि बंटवारा आपके नाम पर हो तो बंटवारे का रजिस्टर्ड दस्तावेज होना जरूरी है। अब ये जान लीजिए कि जमीन सरकार की कब हो जाएगी। तो ऐसी जमीन जो आपके कब्जे में है लेकिन आपके पास उस जमीन के स्वामित्व से संबंधित कोई कागज नहीं है, तो ऐसी स्थिति में जमीन के ओरिजिनल मालिक की खोज की जाएगी और अगर ओरिजिनल मालिक नहीं मिलता है तो जमीन को बिहार सरकार का घोषित कर दिया जाएगा। अब ये भी जान लीजिए कि अगर गलती होती है तो अपील करने का मौका आपको कितनी बार मिलेगा। तो दस्तावेजों के सत्यापन और जमीन की मापी के बाद रैयत को खतियान मिलेगा। नए खतियान में खेसरा नंबर बदल जाएगा, प्लॉट का नक्शा भी मिलेगा और त्रुटि होने पर अपील करनी होगी। त्रुटि ठीक करने के बाद अधिकारी जो है फॉर्म 12 जारी करेंगे और इसमें भी त्रुटि हो तो फॉर्म 14 के माध्यम से दोबारा अपील करके सुधार करवा सकते हैं। इसके बाद भी सुधार नहीं हो पाया तो फॉर्म 21 भरिए और उसके माध्यम से अपील करनी होगी। बाकी इससे जुड़ा कोई और प्रश्न है तो हम तक कमेंट करके भेज दीजिए और देखते रहिएगा जनता जंक्शन। बहुत बहुत धन्यवाद।